हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? हम लोग बढ़िया हैं। हमारे चैनल Neelam Village Vlog में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आप लोगों के साइड का मौसम कैसे है आप लोग बताइएगा। इधर तो ठंडा स्टार्ट हो चुका है, थोड़ा ज़्यादा ठंडा लगने लगा है। मैं नहा के भी आ चुकी हूँ और इसके बाद तो ठंडी थोड़ा और ही बढ़ गया। सुबह सुबह नहाने से ना पानी थोड़ा गर्म रहता है तो अच्छा लगता है, लेकिन फिर भी ठंडा है। मेरे को तो अभी ओढ़ना है साल। और बस आप लोग बताइएगा आप लोगों के साइड कैसे कैसे है हाल। इधर तो ठंडी लग चुकी है। और ठीक है, ये प्योर देसी वाला दूध है, इसको हमेशा बच जाता है रात को, बच्चों को पिलाने के लिए लाते हैं दूध। पहले पापा घर में रहते हैं ना तो दूध चाय बना के पी लेते हैं, उनके लिए दूध चाय बनाते हैं हम लोग। तो अभी पापा घर में नहीं हैं तो दूध हमेशा बच जा रहा है। तो इसको ना खाली दूध बच्चे लोग पीते हैं, चाय तो हम लोग पीते नहीं हैं, तो बहुत थोड़ा दूध बच जाता है। तो इसको हम लोग, मैं क्या की थी, उबाल उबाल के थोड़ा सा ना कम आंच में उसको बैठा दी थी इंडक्शन में, और पूरा गाढ़ा होते तक इसको पूरा मलाई उसका बना ली। ये पेड़े टाइप का तैयार हो गया था। इसको थोड़ा टाइम फ्रिज में भी रख दी थी मैं। फिर उसके बाद निकालने के बाद ये सब पूरा बैठ गया, गाढ़ा हो गया ना। उसके बाद इसको खाने के बाद बच्चे लोग ना हमेशा चॉकलेट चॉकलेट करते हैं, तो मैं इसी को दे रही थी बच्चे लोगों को खाने के लिए, आधा चम्मच आधा चम्मच ऐसे करके। हाँ, बच्चे लोग अच्छे से खा रहे थे। और ये देखिए मैं छत पे आई थी आज थोड़ा सा घूमने के लिए। कोई नहीं है छत, घर में कोई नहीं है तो छत का क्या हाल है बोल के आई थी। और इधर छत से घर का नज़ारा दिखा रही थी। देखिए कितना सारा पपीता फला हुआ है। और ये घर के सामने ही एक बाड़ी है, हमारा नहीं है किसी और का है, लेकिन उन लोग ना घर खाने के लिए थोड़ा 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 करके सब कुछ सब्जी लगाए हुए थे, उसी को मैं देख रही थी और आप लोगों को भी दिखा रही थी। और उसके बाद सुबह सुबह था ये, उसके बाद आई तो मेरी बहन नाश्ता बना रही थी। हम दोनों के लिए ही नाश्ता है बोलिए, हम दोनों क्या बच्चे लोग थोड़ा थोड़ा खाते हैं और सब लोग मिल के खाते हैं ना, तो बच्चे लोग भी एक साथ खाते हैं तो उन लोग भी खा लेते हैं, नहीं तो उनको अकेले से खिलाओ ना तो खाने के लिए पसंद भी नहीं करते, इसीलिए एक साथ ही खा लेते हैं। और बच्चे लोग लेट से उठते हैं तो हम लोग इधर खाना पीना तैयार कर लिए रहते हैं और खाते हैं फिर एक साथ, तो अच्छा लगता है। बच्चे लोगों को भी ज़बरदस्ती खिलाना नहीं पड़ता, उन लोग खुद से भी खा लेते हैं। साथ में खाने से बच्चे लोग एक दूसरे को देख के खाने लगते हैं।
और अभी का मौसम ऐसा हुआ है कि सबको सर्दी, खांसी, किसी को बुखार ऐसा ही टाइप का हो रहा है। अधिकतर तो ऐसा ही हो रहा है, बच्चे लोगों को एक जने का सर्दी छूटा तो दूसरे को हो गया है अभी, ऐसा है। तो मैं इसको क्या कर रही थी, दोनों को लगाई थी, बाकी वीडियो एक ही जने का हुआ। ये घी को गरम करके ना, गाय घी जो शुद्ध वाला होता है, घर में ही बना था, वो घी को गरम करके मैं लगा रही थी बच्चे लोगों को। अच्छे से उनका मालिश कर रही थी। वो घी थोड़ा कड़ा रहता है ना तो उसमें सर्दी छूट जाता है बोल के बोलते हैं, इसीलिए उसी से मालिश कर रही थी, गला नाक पेट इधर उधर करके सब तरफ। और नहीं लगाऊंगा करके कर रहा था। सुबह नाश्ता करने के बाद यही कि मैं और दोनों बच्चे को लगाई, उसका थोड़ा कम है, इसका थोड़ा ज़्यादा हो गया है। तो इसका इसका वीडियो की और वो तो भाग रहा था इधर उधर, वो छोटा है तो ज़्यादा बदमाशी करता है। और उसके बाद घर के बाड़ी में ही ये खिला था, ये कद्दू का फूल है। तो मैं देखी बहुत दिन हो गया था, घर का चीज़ कुछ खाओ ना तो अच्छा लगता है, खुद से बनाओ, खुद के बाड़ी का हो, तो इसीलिए मैं तोड़ के ले आई। और ये मेरी बहन है, लौकी जो था थोड़ा सा था उसका सब्ज़ी बना रही थी, मैं ही बोली कि बना ले, घर में खाएंगे बोल के। और ये उसके लिए मसाला था, क्या क्या मसाला डाल के अपना तैयार की थी। और ये हमारा लंच रेडी हो गया था।